नमस्कार, हाट टॉपिक में आपका स्वागत है, मैं हूँ अखिलेश शर्मा केंदी राज्यमंत्री और पश्यमंगाल बीजेपी के अध्यक्ष सुकान मजुमदार ने उत्तर बंगाल को उत्तर पूर्वी राज्यों में शामिल करने का प्रस्ताव देकर पश्यमंगाल की सियासत में हलचल पैदा कर दिये सुकान मजुमदार के प्रस्ताव पर टीमसी आग बबुला है टीमसी ने इसे पूरी तरह से खारिज का राज्य में अशान्ती पैदा करने की कोशिश करार दिया है उधर बीजेपी का कहना है कि ये योजना बंगाल के विभाजन की नहीं लेकिन इसे लेकर बीजेपी में भी अंद्रूनी कधा सामने आ गई है सुकान मजुमदार को उनके ही पार्टी के विधायक की आलोशना का सामना भी करना पड़ रहा है कार्शियां के बीजेपी विधायक विष्णू प्रसाज शर्मा ने पार्टी के प्रदेश अध्यश के प्रस्ताव को अब आस्त्री करार दिया है आझ मनने वों प्रधनंतिर शेत्यों देहका कोरे मनने वों प्रदंपर हंदिये प्रस्ताफ तुले दियेश। आपा दत्तो जे प्रेजेंटी सुले दिये शीं जैते 39 इश्टे शोत्तर्वंगे सीमिलर्टी की आचे येवां ताल्फательμο के पर आपने कि प्रख्ण पर नियुक करा जेते पाड़े, प्रफोजाल आपी मानने प्रधनमोंती के दिये छी, यह रषी आयर बानने प्रधनमोंती तर विचार करवेने, मुग अगामिदने जोधी नौर्थिस्टे शाते उत्तरवंगो जुप्तो हाए, उत्तरवंगो पसी म लोगों को ब्रहमित करने के कोशिश करार दिया है देखिए शुकंत मज्यूंदार जो बोल रहा है ये प्राइम मिनिस्टर के साथ उनका बात हुआ देखिए ये फिर से वो ये हरने के बाद ये नौर्द बेंगल थोड़ा अलग अलग ये बंगल से अलग करने का प्रोवोकेशन ये सब स्मेल आ रहा है बदबू आ रहा है उन साथ बेंगल का भी नहीं यह तो बंगल कहीं दुश्माना रुपेया माब दीजिए सौधिन का प्रुपेया माब दीजिए यह तो डेली में पूरा बंगल का खीलाा कंस्पिरेसी कि आता है शुकंत मों जुम्दारण कॉंपनी कॉठ जबकि करशियांग से बीजेपी विध शुकानत बाबु का ये बयान यूटोपियन थॉट है। ये कभी हो गया ही नहीं। दूसरा ये उत्तर बंगाल के लोगों को जो बंगाल से सेपरेशन चाहते हैं, उनका 27 के चुनाओं में आईवास करने का एक तरीका है। सिक्कीम को मिलाने में बहुत जद्दो जहत करना पड़ा था, ये मुझे मालूम है। उस जद्दो जहत में कुछ इस्पेशल प्रोविजन के चलते सिक्कीम को उसमें अंतरभुकता किया गया। ये कि सिक्कीम 371F के तहत रिजर्वड है, उनका इस्पेशल प्रेरोगेटिव है, तो उसके चलते उनको पुर्वत्तर परिशद में लिया गया था, ये तो बंगाल है, और बंगाल में पुर्वत्तर का जो कैरेक्टर है, उसका मिलता नहीं, मिलता जूलता नहीं है। दिखिए उत्तर बंगाल का जो छेत्र है, वहाँ से BJP को राजनेतिक सफलता मिले है, चुनावी सफलता मिले है, और चुनावी सफलता को बरकरार रखने के लिए BJP को जमीन पर डिलिवर करते हुए दिखाई देना परेगा, दोहजार चौबेस के जो चुनावी जो रिजल में लड़ा गया था, लेकिन अब जो स्थिती है, दोहजार चौबीस की चुनाव, विधान सबा चुनाव, बहुत ही एहम चुनाव होंगे, त्रिनमल कॉंगर्स इस चुनाव में उत्तर बंगाल के तरफ फोकस रख रहे हैं, क्योंकि उनको वहाँ से सीट बढ़ाना है, औ अगर इसी दिशा में त्रिनमल कॉंगर्स चल रहा है, तो बीजेपी का जो एक बेस बना है, जो एक स्ट्रॉंग होल के सकते है आप उत्तर बंगाल में, उसे बरकरार रखने के लिए बीजेपी को वहाँ के वोटर्स को ये दिखाना पड़ेगा कि उस शेत्र की जो डिवल मंत्री बने है, डिवलप्मेंट अव नौतीस रीजिन का राज्य मंत्री बने है, उनका ये प्रस्ताव रखा गया है, हाला कि सब को इस बात से कोई असम्मत ही नहीं दिखा रहे है, कि ये चुनाव के उपर नज़र रखते हुए इस प्रस्ताव को रखा गया है, लेकिन इ इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो बहुत खास महमान भी जुड़ रहे हैं, मानाव जयासवाल जी हैं, जो की TMC प्रवक्ता है, साथी सारव सिखदर जी हैं, BJP के प्रवक्ता, आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है NDTV इंडिया पर, सारव जी आपके पास पहले आना चाहूँगा, क्या कारण है कि BJP के जो प्रदेश अंध्यक्ष हैं, उन्होंने प्रधानमिते से मिलने के बाद, ये बात छेड़ी है फिर से कि उत्तर बंगाल का पूर उत्तर के राज्यों में विलाए कर देना चाहिए, आप जानते हैं कि ये कितना शिल मामला है, जाय तक पश्यम बंगाल की राज्यों ती है, और जैसे कि अपेक्षा थी, वैसा ही हुआ कि TMC अचानक ये बात सुनते हैं, हमला वर भी हो गई है, तो क्या कारणे कि BJP ये मांग कर रही है, उत्तर बंगाल को अलग करने की? देखिए, TMC को तो कुछ भी बहाना चाहिए लडने, लेकिन मानव जैस्वाल जी याँ बैठे है, अगर मानव जैस्वाल जी कलकत्ता से है, आशा करता उसको बंगला समझ में आता होगा, तो सुकान्तो मजुमदार जी का जो वीडियो बारता है, उसको पहले मैं सुनने का अनुरोत करूंगा, क्योंकि उसमें क्लियर सुकान्तो मजुमदार जी ने बोला है, कि उत्तर बंगल को पस्चिम बंगल के अंदर रहते हुए, नौर्थ इसके साथ जोडने का रिक्वेस्ट किया है, उसने, चास्ट फाट डिबलम्मेंट, उसने एकदम क्लियर बोला है, और मैं भी एक जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूँ, कि बीजेपी या डॉक्टर सुकान्तो मजुमदार जो बीजेपी के प्रदेश अद्देख से कहीं पे भी अलग राज के बाद जिकर भी नहीं किया, अब देखिए, मैं खुट उत्तर बंगल से आता हूँ, तो मेरे को पता है कि उत्तर बंगल कितना पिछड़ा हूँ, उत्तर बंगल के लिए ये ना लेप सरकार कुछ किया था, ना ये त्रिनमुल सरकार कुछ किया है, तो अगर कोई केंवियों जोजना के तरफ जोडने के बाद उत्तर बंग का कुछ भला हो, उहां का लोगों का कुछ नहीं हम विकास के लिए हम बात कर रहे हैं सुकानतों मज्यूमदार ने बोला है कि 39 में जैसे अलग से डेवलोब्मेंट के लिए फंड दिया जाता है नॉर्थिस्ट को जैसे अलग नजर से देखा जाता है वैसे विकास के नजर से उस्तरवंगों को भी इसके साथ जोड़ा जाए लेकिन अगर कोई इसका मिस्ट्रांस्लेशन करेगा तो इसमें तो हम कुछ नहीं कर सकते ठीक है तो माना जैसवाल जी साफ तोर पर कह रहे हैं सौरब जी की ये बात नहीं की गई है बलकि सिर्फ विकास का मुद्धा सामने रखा गया है कि ये जो क्षेतर है इसका विकास ठीक से नहीं हो पाया है यही कारणे कि अगर इसको सेंटरल गोर्मेंट की जादा स्किम्स चाहिए जादा मदच चाहिए तो इसके लिए एक अदम उठाया जाना चाहिए और इसलिए पी ए मोदी से उन्होंने मुलाकात की और इसके बाद यह बयान दिया है आपके माजन सभी को बहुत बहुत नमस्कार है अखिलेश जी बड़ा अद्बुद लगता है जब भाजबाहियों की बात हम सुनते हैं वो जुम्ला बाबा के वज़े से इनके जो तथा कते जो नेतागन जब बात करते हैं यह पिछले कितने सालों से इनके एंपी हैं नौ चाहिए कुछ तकनिकी गड़बर है हम इसको ठीक करने का प्रयास करेंगे लेकिन असौरब जी जहां तक बात मानो जी कह रहे थे मुझे लगता हूँ यह कहना चाहरे थी कि यह तो आपका गड़ है उत्तरी बंगाल तो आपके राज्य जो हैं आपके सालसद हैं क्यों नही को समालना होता है आचा आप पूरा यह तियेंसका ममता दीदी का जो कैबिनेट है उसमें उत्तर बंगल से कितना रिप्रेजेंटेशन पेंप्रेजर्टेसyeron इंगके संप। जिसको important ministry बोलता है important portfolio है कि उत्तरवंग से नहीं है आप 15 साल के आसपार सरकार चला रहा है उत्तरवंग वासी क्या काली आपको vote देने के लिए है तो क्या है कि क्यों कि वहाँ पे विजेपी का संसाथ ज्यादा जीते है विजेपी का विधायक ज्यादा जीते है ममता दीदी उत्तरवंग के जो जो विकास करना चाहिए था वो नहीं कर रहा है कहीं कहीं जगातों बुला है मला के TMC का आरोप है और बोलते हैं कि ऐसा कभी नहीं होने देंगे बोले TMC कभी नहीं होने देगी है कभी नहीं किया है अगर किसी ना बोला है तो वह उसका व्यक्तिकत मता मत है सुकान तो मजुमदार जी बंगाल पीजेपी का प्रदेशत दर्ख से अभी भी तो अगर वो ये क्लिरेनली जब बोल रहा है कि हम उत्तर बंगाल को पस्टि मंगाल से अलग किये भी ना उनका विकास करने चाते हैं तो यह तो समझना चाहिए सब को और हो सकता है कि उसने भंगाली में बोला तो हमारे किसी किसी दोस्ट को समझने में असुविदा हुआ है तो वो ट्रांसलेट कर ले उसको लेकिन मैं फिर से स्पस्ट करना चाहता हूं कि हम विकास चाहते हैं हम उन्नान चाहते हैं हम शुरक्षा चाहते हैं उत्तर बंगाल में चिकन नेक भी आता है जहां पर एक साइट भूतान एक साइट बंगलादेश और देश के शुरक्षा के लिए भी बहुत महत्तपुर्ण कोरीडर माना जाता है उसको तो आज और दिखिए क्राइम रेट वहां पर बढ़ता जा रहा है माथा भंगा में क्या हो रहा है चोप्रा में क्या हो रहा है आप ही लोग ने दिखाया है मैं आपको रुकूंगा क्योंकि माना जी के पास भी चलना होगा हमारा शुरु में संपर्क उनसे नहीं हो पाया था कुछ तकनी के लिए करती माना जी आप अपनी बात पूरी कर लें और सिधे तोर पर यह कहा जा रहा है कि चूकी वहां का विकास पिछले 15 वर्षों में टीम लोग हैं भाजपाई वाले आपको पता है कि नौर्थ बिंगॉल के लिए स्पेशल पाकेज़ेस हमने अपनी स्टेट हाइवेज वहां पे बनाएं वहां पे लगबद हमारे 27,000 किलोमेटर हमने हाइवेज कुछ सालों में बनाए है उसमें सबसे आदा जो हाइवेज हमारे पूरिजम वहां पर डेवलप हुआ है जिस तरीके से आतंग जिस तरीके से यह जितने लोग भी है आपको बताना चाहता हूं महमत्वा का निरवार किया है और उनके लिए नौर्द वेंगौल अपने परिवार से भी जादा अपने खुच से भी जाद अपने प्राणों से भी जादा सब्रक्राइंट को पतल पर नौद बंगौल को जिस सब्सक्राइब उसके पतल लेकिन तो क्या सबस्क्राइब कि वहां के लोग जो है वो टीम सी को सपोर्ट नहीं कर पा रहा है यह तो उत्तर बंगाल के भी आकड़े हमने रखें टीवी स्क्रीन पर बीजेपी का गड़ बन गया है पिसले दो लोग सब्सक्राइब विदान सब्सक्राइब आपके काम से खुश नहीं है देखें हुआ क्या है सालों साल चला है नौस बंगाल के तरफ कि बंगाल में जो सरकार रहें यह हमेश्व से नरेटिव रहा है और भाजपाई जो जिस तरीके से बहुत सारे प्रामिसे जिन्हों ने करी तो बहुत साधा हो गए उन्हों ने इनके नेता को देखा उनके जुमले को देखा अज फिर वह वापस हमारे पास है और यहीं डर हो गया है बीजेपी को समझ गए कि 1226 में हमारी गर्ड यहां पे जो है किसा चुकी है हम हिन चुके हैं क्योंकि अभी जो एलेक्शन हो है जिस तरीके से हम ल सजोने का काम पहार से लेके ठाडी तक तो कहीं पर चलए चाहिए तो बीजेपी के अविजेपी के लिग अलग अलग सुरों सेachen के आती है कोई कोई कुछ बोल रहा है को दूसरी वाते देखिए जहां पर पूरी कर लें दीजी है मैं आपके पास आउंगा आपका समय की कमी है अपनी बात पूरी कर ले हमारे प्रदेश अद्धक जी यह बात को एकदम क्लियर कर दिया है कि हम कहीं पर भी अलग राज के बात ही नहीं कर रहे हैं हम विकास के बात कर रहे हैं अगर विकास के बात करने से ट्येव को तो तकलिफ होता है क्योंकि यह करना चाहते नहीं है विकास की बात करते हैं पूछे कितने केंद्र के डेवलप्मेंट फंड बंगाल में इन्होंने इन्से पूछे कि हमारे किसानों के इन्हों कि अब देखें और सवरव जी आप दोनों से मैं पास समय की कमी है आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमार साथ जुड़ने के लिए विस्तार से अपनी बात रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो होट टापिक में वक्त एक ब्रेक का ब्रेक के बाद तुरन ताजिर हो रहा है हैलो मोटो मोटरोला भारत का सबसे अच्छा 5G स्मार्टफोन ब्रैंड और अब बारी है मोटरोला प्रेजेंट स्टॉप स्टोरीज की प्रेक कि बारी है राइस्थान बीजेपी के अध्यक्षिय सीपी जोशी ने एक बार फिर अपने पस से इस्तिफे की पेशकर्ष की है सीपी जोशी ने विधानसवा चुनाओ नतीजों के बाद और लोगसवा चुनाओ से पहले भी इस्तिफे की पेशकर्ष की थी चर्चा है कि राजस्थान बीजेपी के संगठन की कमान किसी OBC नेता को सौपी जा सकती है राजस्थान में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी दोनों ब्राहम बने ने प्रदेश अध्यक्ष के लिए मदन राठोड, प्रभुलाल साइनी और राजदर गहलोत के नामों की चर्चा है ये तीनों ही OBC नेता है और अब आपके लिए एक सवाल जिस पर आप अपनी राए हमें QR कोड को स्कैन करके दे सकते हैं और अपना जवाब भेस सकते हैं इस बार जादा से जादा पड़क लेकर वापस आएं तो ऐसे में सवाल यही क्या भारत पेरिस ओलंपिक में पत्कों का रिकॉर्ड तोड़ेगा तो होट टापिक में इतना ही नमस्कार